है विवेक बंदुरा मोडिवेशन स्पीकर लीडर्शिप कंसल्टेंट और बिजनिस कोच आज का वीडियो थोड़ा नौलेच देने वाला है बड़ा शांदार वीडियो ऐसे वीडियो आपको पूरे देखने ही चाहिए आज की वीडियो में आपल की के स्टेडी दूंगा आ बॉस्टन कंसल्टिंग गूरुप का मेट्रिक्स यानि वास्टन कंसल्टिंग गूरुप नाम की कंपनी ने इसको शुरू किया था यूएस के अंदर आज आज आम एपल के चार प्रकार के प्रॉडट लाइन को समझने का कुषिट करेंगे जिससे उनकी कंपनी को आगे क् के माध्यम से आपनी कंपनी के बारे में सोचिए अपने शुरू करने वाले बिजनस के बारे में या जो बिजनस अभी आप कर रहे हैं अल्रडी उसके बारे में कहीं लोग हमारे यहां पे कॉर्परिट लीडर्शिप और आंत्रपरियोर्शिप बिल्ड अपनी कर रहे हैं और कहीं कर चुके हैं चार बाते समझे हैं एक तो है जी कि यह जो इंडस्ट्री है यह इंडस्ट्री यह बाहर जितनी भी इंडस्ट्री है मोबाइल की है आई पैड की है आई पॉड की है यह इंडस्ट्री कितनी ग्रो कर ली है यानि कि इंडस्ट्री साचुरेट हो गई है इस माल की रेक्वार्मेंट डिमांड मार्केट में कम हो गई है या अभी भी है और दूसरी तरफ उपर हम देखेंगे मेरा मार्केट शेर कैसा है इंडस्ट्री मतलब बाहर मार्केट की डिमां आर्ट में जिसको हम बुला करते हैं आइपॉड आइपॉड वो MP3 MP4 प्लेयर हुआ करते हैं जिन पर आप music सुनते थे जिन पर गाने सुनते थे वो आज की डेट में Apple के लिए उसका इनका market share भी कम है और इनका industry का growth यानि की market में need भी कम है उसको हम क्या बुलेंगा वो बॉस्टन matrix के साब से dog माना जाएगा dog मतलब ये वो matrix है जहां पर आपका पैसा लग रहा है लेकिन आ नहीं रहा है iPod का business क्या है ना तो market में need है ना मेरा market में बड़ा share है अगर आपका share भी अच्छा नहीं है market के अंदर और ना market की आगे बढ़ने वाली need है तो ये वो business है इसको divest कर देना चाहिए इस business को कई बार लोग ना emotionally अपने कुछ business को अपने कुछ properties को अपने कुछ ऐसे product line होती है इसको चिपका के रखते हैं अपने साथ में नहीं बेचूँगा मैं चलाए रखूँगा नहीं बेचूँगा चलाए रखूँगा ऐसा product line जो अब आपको कुछ नहीं देने वाला उ लैप्टॉप की market में need तो बढ़ रही है लैप्टॉप का जो industry की demand है यानि की देश दुनिया में लैप्टॉप खरीदे जाएंगे आने वाले समय में 2020, 2025, 2030 तक बहुत लैप्टॉप बिकेंगे 2035, 40 तक जा करके market saturate होनी शुरूँगे तो बहुत लैप्टॉप दुनिया लेकिन Apple का market share तो नहीं बढ़ रहा ना, Apple तो आज भी पीछे है, Lenovo, Dell, Asus, Acer, बहुत सारी और भी कई company यह अभी भी लैप्टॉप के साब से Apple दुनिया में छटे नमबर पे हैं, कई reviews के साब से Apple दुनिया में laptop selling, Macbook में 7 वे नमबर पे हैं, window-based software चल रहे हैं, अभी भी Apple का जो laptop है वो उतना market build नहीं कर पाया, लेकिन market में need तो है, market में growth तो है, इसलिए इसको बोलते है question mark, क्या बोलते है question mark, मतलब इसको analyze करो, अपने product को analyze करो कि कैसे इसको और build किया जा सके, अपने product को समझने का प्रयास करो कि कैसे इस product में क्या changes लाएं, क्या invest करें या divest करें, question question mark, क्या जो analyze वाला area है ये शुरुवात में तकलीफ देता है, ये नए product को जब आप बिल्ड करते हो, तो आपको पैसा pump in करना पड़ता है, काफी पैसा pump in करना पड़ता है, ताकि वो product market में बिके, क्योंकि market grow कर रही है, तो आप पैसा डालोगे, तब ही और दारा बिकेगा तो शुरुवात में analyze करो, कि क्या ये मुझे इसमें पैसा लगाना भी चीए कि नहीं लगाना चीए, क्योंकि मेरा तो market share है नहीं, लेकिन हो सकता है, अगर मैं पैसा invest करूँ, क्योंकि market grow कर रही है, product में, positioning में, strategy में, pricing में कुछ ऐसा change लाऊं, जिससे मैं भी market share है, बहुत तेज़ ग्रो कर रही है, और Apple का market share भी बहुत तेज़ ग्रो कर रहा है, Apple दुनिया की second largest mobile selling company है, Samsung दुनिया में number one है, Apple दुनिया में number two है, Apple का global market share है वो बहुत तेज़ ग्रो किया, तो यानि कि यहां पे industry भी आगे आने वाले समय में और ग्रो करेगी, और ग्रो करेगी, और Apple का share भी बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, यह Apple के लिए बहुत बढ़िया bet है, iPhone, iPhone आज भी कमा के दे रहा है, और आगे भी बहुत कमा के देगा, iPhone को hold करना है, iPhone के market share को hold करना है, और इसको लेकर को और build करना है, जब market share भी ग्रो कर रहा हो, industry भी ग्रो कर रही है, रखाज आता है मेरे चौथे तो नहीं रही ने कहरी संभ रहे, इस कौडरेंट को क्या बोल्ते हैं , इस क्सी समझीं काशन का रही लेकिन मेरा'केट बहुत बड़ा है जाने समझेगा इसमें हम किसको ले रहे हैं? इसमें हमें ले रहे हैं इनका iPad ताबलेट iPad दुनिया में number one brand है Apple के iPad का और iPad में competition भी ज़्यादा नहीं है हाँ market आगे चलके ज़्यादा grow नहीं करेगी market saturated है लेकिन Apple number one है इसका मतलब note चाप रहा है नोट चाप रहा है लेकिन 10 साल के बाद या 5 साल के बाद आईपैड की नीड कम होती जा रही है कम होती जा रही है क्योंकि लोग अब मोबाइल में शिप्ट हो चुके हैं लोग आईपैड की अब दरूवत नहीं समझते हैं आईपाड जहां म्यूजिक सुना करते थे वो तो गेम ओर हो गया आईपैड आने वाले समय में ओवर हो जाएगा तो इसलिए ये क्या शकाओ है इसका दूद निकालो इससे सारा मिल्कियोर काओ और इसका पैसा निकालके उनमें इन्वेस्ट कर दो जहां से बड़ी कमाई आने वाले समय में बढ़ेगी जीदर इंडस्ट्र ग्रो कर रही है जैसे उधारन के रूप में कोडाक ने क्या गलती कर रही शुरू शुरू में कोडाक फिल्म कैमरा में था तो फिल्म कैमरा बनाता रहा और साथ में फिल्म भी बनानी शुरू करी अब फिल्म भी बना रहा और फिल्म कैमरा भी बना रहा है ये दोनों की मार market share भी घटते जा रहा था, घटते जा रहा था, पर यह कोई change नहीं लेखे आया, क्योंकि यह change नहीं लेखे आया, इसको क्या करना चाहिए था, जब इसका number one market share था और उसको पता था, आगे आने वाले समय में, फिल्म कैमरा से हम डिजिटल कैमरा पर shift करने वाले हैं, तब इसको इन दो जगे पैसा लगा देना चाहिए था, उपर जहां इंडस्ट्री ग्रो करेगी, यानि कि वहां से पैसा निकालता और डिजिटल में इंवेस्ट करना शुरू करता, फिल्म कैमरा से पैसा कमाता और बिल्ड करना चाहिए था, चुकि ये इसकी कैश का हुथी, नोट शाप रहा था, एक बिलियन डॉलर का रवेन्यूज का 1975 में, आपको याद होगा, मैंने कोड़क पे दो केस्टेडी दी थी, पार्ट वन, पार्ट तू, कहीं ने पार्ट वन देखी लेकिन पार्ट तू मि इंवेस्ट करना चाहिए, जहां पर मार्केट जादा शिफ्ट होने वाली है, एक थोड़ा मीडिया इंड़स्ट्री का और न्यूज इंड़स्ट्री का भी कुछ एक्जामपल दूँगा, बड़े-बड़े न्यूज चैनल, बड़े-बड़े नीडिया प्रिंट पेपर् इंडिया टीवी है, या वो जी भी अच्छा चल रहा है, जी न्यूज भी अच्छा चलता है, यह सब भी कैश काउज में हैं, लेकिन आप ध्यान दीजे, यह मार्केट आगे जाकर शिफ्ट हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, आज 42 करोड लोग इंटरनेट इस्तेमाल करते अगर इतने जादा लोग शिफ्ट होने वाले हैं, तो वो क्या करेंगे, मुबाइल आप्लिकेशन पर शिफ्ट हो जाएगे, यूट्यूब पर शिफ्ट हो जाएगे, आगे का जमाना डिजिल मीडिया का ही, सो जाप रहा है, इसको डिजिटल में अभी नही इनवेस्ट क प्रॉडक्ट पॉट्फोलियो आपको कौनसा बनाना चाहिए? कैसा बिल्ड करना चाहिए? बिजनस में किदर पैसा डालें? किदर से निकालें? किदर नहीं डालें? किदर से नहीं निकालें? इसके लिए आपको leadership funnel में मुझसे मिलने आना चाहिए? मुझसे question करना चाहिए? यहाँ पर आप मेरे साथ में interact नहीं कर सकते हैं, immediate तो नहीं कर सकते हैं, जादा से जादा comment box मे आप लिखते हैं, तो मैं दीरे दीरे आगे चलके एक video बना देता हूँ, लेकिन अपनी सफलता को delay ना करें, पूरा समझना चाहते हैं, तो इससे ओपर आपने बड़ा chapter बनाया हुआ कि product portfolio को build करने से पहले, किन चीज़ों को धियान रखना चाहिए? यह video थे, यहाँ से मैं आपको leadership funnel में framework देता हूँ, assignments देता हूँ, मैं आपको manuals देता हूँ, exercises देता हूँ, questionnaires देता हूँ, आपर role place कराता हूँ, activities कराता हूँ, brainstorming होती है, power point presentations होती है, और 6 महीने तक आपको hand holding मिलती है हमारे assignment coach के माध्यम से, इसी number में phone करिए, check करिए, कि आपके लिए नया न bounce back series नाम के, हमारे low ticket price के events भी है, अगर ये event आपके शहर के कई नजदीक हो रहा है, तो इस number पे phone करिए, ये number अलग है, वो number अलग है, वो leadership funnel के लिए, वो entrepreneurship के लिए, वो 6 महीने के program के लिए, ये number आपके 4 घंटे के event के लिए, bounce back series के लिए, जिसने देश के चोटे चोटे चो और motivational charged up होने के लिए, मुझा करके मिलते हैं, council को phone करके check करिए, और video उनको share करिए, जो product जिनके भी आपके आजपास जिस जिसका business है, उसको वी video ज़रूर शेर करिए, देखिए, आप शेर करेंगे, तो लोगों में विश्वास होगा, ये video मेरे काम का है, product portfolio बिल्ट करने से लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, comment box में तुरंट बताइए, अगली कौन सी business problem है, जिस पे आप video देखना चाहते हैं, अगली कौन सी personality है, जिस पे आप video देखना चाहते हैं, वीडियो को like करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, मुझे विश्वास से आपने subscribe किया झाल